एक जमाना था जब गर्मियों की छुट्टी होते ही हम आम के बागों का मजा लेने ननिहाल या ददिहाल जाने को आतुर रहते। वास्तव में गर्मी की छुट्टियों में परिवारों को एक बार मौज मस्ती करने का मौका मिलता। सुबह पाँच बजे उठ सभी अपने अपने गुटों में लगभग दो किमी घूमने जाते। बागों में जामुन से शुरुआत होती, करौंदे फालसे का मजा लेते, लंगड़ा, तोतापरी, बम्बई, आड़ू, सफेदा, मालदाह, मेवा आम व सोया का आमिन आदि अनेकों आमों का सेवन होता। घर लौट आने पर फ्रेश होने के बाद आम का शेक सर्व होता। दोपहर होते ही खाने के बाद आम का पन्ना पीने को मिलता। ये रिवाज अब सुनने में गप लगती है। आम हमारा राष्ट्रीय फल है। इसे सभी फलों का राजा क्यों माना गया है? इसकी वजह है, आम का प्रत्येक अवयव हमें किसी न किसी रूप में लाभ पहुंचाता है। बुजुर्ग आमों की तासीर बताते हैं। कहते हैं खाने के अंत में सोया आम खाने से सब कुछ पच जाता है। कई कई दिनों तक डकार में इसकी महक आती रहेगी। बुजुर्ग कहते आमों की हरियाली हमारी आंखों व सेहत के लिए बड़ी फायदेमंद है। अचार, जैम, मुरब्बा बड़े लेवल पर रोजगार पूरक है। अपने आयुर्वेदिक गुणों के कारण हमारे यहाँ घर घर में आम का अचार डाले जाने की प्रथा आज भी जिंदा है। आम से अचार बनाने के अनेकों प्रकार प्रचलित है। आजकल गर्मियों में मैंगो शेक जूस हमारे शहरों की पहली पसंद है। सीजन में आम की चटनी, चटखोरे, मार पकौड़ी आदि के साथ शौक से खाई जाती है। आम की गुठली धूप में सुखा ली जाती, फिर पीसकर इसका अमचूर पाउडर बनाया जाता। आमरस लड़कियों की पहली पसंद होती। जून का महीना चल रहा है। इस वर्ष गर्मी ने सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। मैंगो शेक व पन्ना हमें गर्मी से बचा सकता है। यदि गर्मी को मारना है तो रोजाना मैंगो शेक व पन्ना का सेवन कर तरोताजा जीवन जिए।